हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं Class 10th English का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट Article जो कि है A Birthday Party. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार पेपर में आता है और छः नंबर के लिए बिल्कुल आएगा। और इस Article को एकदम रट कर जाना है। इंग्लिश में लिखा है, पूरा हिंदी इसको मैं बताते चलूंगा कि ताकि आपको एक समझ में आए। एक देखो आइडिया लग जाता है अगर उसको मैं हिंदी को, जो इंग्लिश है उसको एक हिंदी टच में ले आऊँ। बाकी हाँ, क्लास टेंथ का Article है, इंग्लिश का है, 2024 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पूरा अच्छे समझना, पाँच मिनट में पूरा अच्छे से मैं आपको समझा दूंगा, क्योंकि वैसे क्या होता है बुक वगैरह में देखो तो कहीं कहीं दो पेज का दिया रहता है। अब देखो दो पेज में यार क्या पढ़ोगे, और पूरा इंग्लिश में ज़्यादातर बच्चे नहीं कर पाते, तो इसलिए इसका पूरा हिंदी ट्रांसलेशन भी मैं लेकर आ चुका हूँ आप लोगों के लिए ही। तो इसको देख लो, समझ लो अच्छे से क्या कहा गया है। सबसे पहले A Birthday Party, जो जन्मदिन पार्टी है, इसके बारे में हमें बताना है। तो देखो इसके बारे में रिसेंटली, रिसेंटली मतलब क्या होता है, हाल ही में, I attended A Birthday Party that was with full with fun filled and memorable experience. I attended, I attended मतलब मैं भाग लिया, भाग लिया मतलब उस पार्टी में अटेंड हुआ। A Birthday Party रिसेंटली मतलब हाल ही में मैं एक Birthday Party में गया जहाँ पे बहुत ज़्यादा फन फील्ड, बहुत ज़्यादा वहाँ पे इंजॉय किया मैंने, और क्या हुआ, मेमोरेबल मतलब यादगार एक्सपीरियंस वहाँ का रहा। तो अब इस एक्सपीरियंस के बारे में बताना है। तो देखो, it was my friend birthday party, यह मेरे दोस्त की जन्मदिन पार्टी थी, और which was held at a local restaurant in the evening, जो कि कहाँ पे हुआ था, हेल्ड मतलब हुआ, जो कहाँ पे हुआ था, एक लोकल रेस्टोरेंट है, लोकल मतलब एक स्थानीय, वहीं का एक स्थान का ही एक रेस्टोरेंट है जहां पर ये Birthday Party सेलिब्रेट किया गया, मनाया गया। अब देखो इसके बाद क्या कहा गया है, वो है कि the restaurant was decorated with colourful balloons. चलो यहाँ से मैं आपको बता दूं, इसका हिंदी मैं लिखा हुआ हूँ, कहोगे तो मैं आपको वो भी दे दूंगा। तो लिखा गया है the restaurant was decorated with colourful balloons and streamers. जो रेस्टोरेंट था वह डेकोरेटेड, वह सजाया गया था विथ कलरफुल बलून्स, जो रंग बिरंगे गुब्बारे हैं, कलरफुल बलून मतलब रंग बिरंगे गुब्बारे, और स्टीमर जो है, स्टीमर से इन दोनों सजाया गया था। और क्रिएटिंग ए फेस्टिव एटमॉस्फेयर, मतलब एक ऐसा एटमॉस्फेयर मतलब क्या होता है, माहौल। तो एक ऐसा वहाँ का माहौल था जैसे फेस्टिवल हुआ हो, जैसे कोई त्यौहार हो। वहाँ पे एक हिसाब से कि बहुत अच्छे तरीके से सजावट, इतनी ज़्यादा सजावट हुई थी, इतनी भव्य हुई थी कि ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई त्यौहार हो। और the celebration was attended by close friends and family members of the birthday boy. अब फिर से कहा गया है कि दो दो सेलिब्रेशन है, तो देखो द सेलिब्रेशन वॉज अटेंडेड मतलब अटेंड किया गया था, मतलब शामिल हुए थे। जो सेलिब्रेशन जो है मतलब जो उत्सव था उसमें कौन कौन शामिल हुए थे, तो ये बताया गया है। तो देखो इसमें शामिल हुए थे क्लोज फ्रेंड, जो उसके बहुत ही करीबी मित्र थे, और फैमिली मेंबर्स, जो फैमिली के जो मेंबर्स थे, जितने भी फैमिली के मेंबर्स हैं ये सभी लोग। और on the birthday boy of the birthday boy who was dressed in his best attire. और the party include cake cutting. उस पार्टी में क्या क्या हुआ था, अब ये समझो कि उस पार्टी में क्या हुआ था। तो the party include cake cutting, उस पार्टी में केक कट हुआ था, म्यूजिक बजे थे, और क्या हुआ, एंड डांसिंग, डांस भी हुआ था। उसके बाद देखो everyone was in high spirits throughout in the evening. Every देखो इतना चीज हुआ था, और इसका पूरे जो शाम थे उसमें लोग हाई स्पिरिट मतलब एकदम बहुत ही ज्यादा जोश में थे जो इवनिंग शाम को, ठीक। और उसके बाद क्या है, the food was delicious, food बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस था, बहुत ज़्यादा टेस्टी था वहाँ का। कुल मिला के एक Birthday Party के बारे में यहाँ पर स्टूडेंट डिस्क्राइब किया जा रहा है, बताया जा रहा है। अब उसके बाद एंड प्लेंटीफुल, अब देखो प्लेंटीफुल का मतलब क्या हुआ, फूड बहुत ज़्यादा डिलीशियस था, और प्लेंटीफुल मतलब भरपूर था, मतलब उसकी कमी नहीं हुई। और द ड्रिंक्स केप्ट फ्लोइंग, जो ड्रिंक्स थी वहाँ की वो क्या हुआ, जो वहाँ की जो ड्रिंक्स थी वो कीप फ्लोइंग मतलब लगातार आ रही थी, adding to the party's excitement, adding to the party excitement, जिससे कि जो पार्टी है उसका एक्साइटमेंट बढ़ा रहे, ठीक है, उससे एक्साइटमेंट बढ़ी रहे। तो ये चीज है, मतलब यहाँ के Birthday Party के बारे में बताया गया है पूरा अच्छे तरीके से। अब देखो इसके बाद क्या है, इसके बाद है ओवरऑल, मतलब अगर पूरा ओवरऑल कहा जाए तो क्या हुआ कि it was a delightful and enjoyable experience. अगर कुल मिलाकर कहा जाए, ओवरऑल मतलब कुल मिलाकर, कुल मिलाकर कहा जाए तो it was a delightful and enjoyable. Delightful मतलब सुखद और इंजॉयबल मतलब आनंददायक। ये बहुत ज़्यादा सुखद और आनंददायक एक्सपीरियंस था। और I was happy, मैं बहुत ज़्यादा खुश था, to be a part of the celebration, मैं वहाँ पर जाकर बहुत ज़्यादा खुश महसूस कर रहा था। उसके बाद है the birthday party was a perfect blend of fun. जो Birthday Party थी उसमें बहुत ज़्यादा मौज मस्ती हुई, फूड खाने खाए गए और दोस्तों के साथ ये सब किया गया। एंड I am sure, और मैं यह चीज़ एकदम पक्का हूँ, मतलब श्योर हूँ, मतलब मुझे यकीन है कि इट क्रिएटेड ए मेमोरीज, यह एक ऐसी मेमोरी बनाई है that will be cherished for years to come. ये ऐसी एक मेमोरी बन गई है जो कि आने वाले सालों में मुझे ये मेमोरी हमेशा याद रहेगी। तो ये देखो जो Birthday Party है इसके बारे में पूरा अच्छे से यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है और मैं आपको बिल्कुल बता दिया हूँ। अब इसमें देखो कितना आसान तरीके से, कितना आसान भाषा में मैं आपको बता दिया हूँ। बाकी हाँ दोस्तों, अगर कहीं भी आपको दिक्कत आ रही हो तो ये Instagram आईडी मैं अपनी दिया हूँ, कहीं भी कोई भी अगर दिक्कत हो तो इस पर मुझे मैसेज कर लेना, Piyush Maurya 1001, इस पर मैं आपको दिख जाऊंगा, तो यहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हो। कहीं कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बता देना। बाकी 2024 Board Exam की तैयारी ऐसे ही करवाई जा रही है, प्लेलिस्ट जरूर से चेक करना, ठीक है।
प्लेलिस्ट जरूर से देखना, हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बनी है और हर सब्जेक्ट वहां पर आपको मिल जाएंगी। तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे और किसी नेक्स्ट वीडियो में।